नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पे। और यह वीडियो राजभाषा हिंदी प्रश्न बैंक पर आधारित है। इस वीडियो में सभी विभागीय परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है। और आपसे प्रार्थना है कि वीडियो को पूरा देखें और अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए अपना पहला क्वेश्चन है, पारंगत हिंदी कोर्स कब प्रारंभ किया गया? 2015-16 में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप को हिंदी व अंग्रेजी में प्रयोग करने का अधिकार कौन देता है? संविधान के अनुच्छेद तीन भाग दो के अंदर मिलता है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय अंग्रेजी व हिंदी भाषा का संस्थान कहाँ से स्थित है? हैदराबाद। अगला क्वेश्चन है, रेल हिंदी सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? उत्तर है, रेल मंत्री होते हैं। अगला क्वेश्चन है, संसदीय राजभाषा समिति की पहली बैठक कब हुई थी? तो संसदीय राजभाषा समिति की पहली बैठक 16 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को हुई थी। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, राजभाषा विभाग का गठन कब हुआ था? राजभाषा विभाग का गठन जून 1975 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, राजभाषा नियम के अनुसार अंडमान निकोबार द्वीप समूह कौन से क्षेत्र में आते हैं? क्षेत्र क में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, हिंदी में कार्य करने हेतु कौन सी पुरस्कार योजना लागू की गई है? व्यक्तिगत नगद पुरस्कार योजना लागू की गई है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, केंद्रीय राजभाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? राजभाषा विभाग के सचिव होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, केंद्र सरकार के हिंदी पाठ्यक्रमों की शिक्षा प्रणाली क्या-क्या है? तो पहली है नियमित, गहन, पत्राचार और प्राइवेट। केंद्र सरकार का कौन सा मंत्रालय हिंदी संबंधित परीक्षाएं आयोजित कराता है? गृह मंत्रालय जो है ये परीक्षाएं आयोजित कराता है। अगला क्वेश्चन है, राजभाषा नियम 1976 अंतिम बार कब संशोधित हुआ था? 2011 में। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अनुसार सांविधिक नियम, विनियमों और आदेशों का अनुवाद कौन कराता है? उत्तर है विधि मंत्रालय। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, संविधान के आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को कब जोड़ा गया? उन्नीस सौ सतासठ में जोड़ा गया।
इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा जोड़ी गई? सिंधी भाषा को उन्नीस सौ सतासठ में जोड़ा गया। अगला क्वेश्चन है, इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में कोंकणी, मणिपुरी व नेपाली को कब जोड़ा गया? ये जोड़ा गया उन्नीस सौ बानवे में। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, 92वें संविधान संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में बोडो, डोंगरी, मैथिली व सेंथली को कब जोड़ा गया? 2004 में जोड़ा गया। कमलापति त्रिपाठी राजभाषा स्वर्ण पदक पुरस्कार किस स्तर के अधिकारियों को दिया जाता है? महाप्रबंधक एवं उससे ऊपर के अधिकारियों को दिया जाता है। रेल मंत्री राजभाषा रजत पदक पुरस्कार में कितनी धनराशि दी जाती है? इसमें हमें एक रजत पदक प्लस में आठ हज़ार रुपये और प्रशस्ति पत्र जो है दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, गृह मंत्रालय व रक्षा मंत्रालय संसदीय राजभाषा समिति की कौन सी समिति के क्षेत्र में आती है? ये आती है पहली उप समिति के अंदर। अगला क्वेश्चन है, राजभाषा विभाग का गठन कब हुआ? 1975 में हुआ। विधानमंडल में प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 210 भाग 6 में है। संविधान के भाग 17 के अध्याय दो में कितने अनुच्छेद हैं? तीन अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद 344 से 346 तक। राजभाषा नियम 1976 के किस नियम के तहत कर्मचारी कोई आवेदन, अपील या अभ्यावेदन हिंदी या अंग्रेजी में कर सकता है? नियम सात भाग एक के द्वारा कर सकता है। संविधान सभा में हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? गोपाल स्वामी अयंगर ने किया था। उच्चतम न्यायालय में किस भाषा में कार्य किया जाता है? अंग्रेजी भाषा में किया जाता है। नियमित हिंदी भाषा पाठ्यक्रमों का सत्र किस किस महीने आरंभ होता है? जनवरी और जुलाई। अगला क्वेश्चन है, हिंदी डिक्टेशन पुरस्कार के लिए क क्षेत्र के अधिकारियों को वर्ष में कितने निर्धारित हिंदी शब्दों का प्रयोग करना होता है? बीस हजार हिंदी शब्दों का प्रयोग करना होता है। रेल मंत्री हिंदी निबंध प्रतियोगिता में कुल कितने पुरस्कार दिए जाते हैं? चार पुरस्कार दिए जाते हैं, दो राजपत्रित और दो अराजपत्रित। मौलिक पुस्तक लेखन पुरस्कार योजना के अंतर्गत पुस्तक में कम से कम कितने पृष्ठ होने चाहिए? सौ पृष्ठ होने चाहिए।
भारत के नागरिकों को हिंदी में ज्ञान विज्ञान मौलिक पुस्तक लेखन के लिए राजभाषा गौरव पुरस्कार के तहत पहला पुरस्कार कितना मिलता है? ये मिलता है हमें दो लाख रुपए का। केंद्र सरकार के कर्मचारियों को हिंदी में ज्ञान विज्ञान मौलिक पुस्तक लेखन के लिए राजभाषा पुरस्कार के तहत पहला इनाम कितने का मिलता है? ये मिलता है एक लाख रुपए का। रेल मंत्री हिंदी निबंध प्रतियोगिता में भाग लेने वाले रेल कर्मियों की कम से कम रेल सेवा कितनी होनी चाहिए? तीन महीने होनी चाहिए। राजभाषा अधिनियम उन्नीस की धारा तीन भाग तीन के तहत कितने दस्तावेजों को द्विभाषी रूप में जारी करना आवश्यक है? चौदह दस्तावेजों को। किसके अनुपालन के लिए राजभाषा विभाग प्रतिवर्ष वार्षिक कार्यक्रम जारी करता है? राजभाषा संकल्प उन्नीस सौ अड़सठ के तहत जारी करता है। विदेशों में स्थित भारतीय कार्यालयों में कितना प्रतिशत पत्राचार हिंदी में होना चाहिए? तीस प्रतिशत हिंदी में होना चाहिए। संविधान की आठवीं अनुसूची में हिंदी भाषा का कौन सा स्थान है? ये है छठवां स्थान। राजभाषा अधिनियम उन्नीस की कौन सी धारा जम्मू और कश्मीर राज्य पर लागू नहीं होती है? धारा छः और धारा सात। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राजभाषा आयोग और संसदीय राजभाषा समिति का गठन किया गया? अनुच्छेद 344। हिंदी सलाहकार समिति में गैर सरकारी सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? पंद्रह हो सकती है। हिंदी सलाहकार समिति के सदस्यों का कार्यालय कितने वर्ष का होता है? तीन वर्ष का होता है। केंद्रीय सरकार के कितने कार्यालय होने पर नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति का गठन किया जाता है? दस कार्यालय। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और आप अपना कमेंट भी दे सकते हैं कि आपको वीडियो कैसी लग रही है और आप क्या इम्प्रूवमेंट चाहते हैं। लेकिन जो हिंदी का मैटर है वो आपको इनफ मिलेगा, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएंगे। और ये हमारा भाग चार था। अगर आपने भाग एक, दो और तीन नहीं देखा है तो प्लीज़ चैनल पर जाएं और आप वो भाग देख लें। धन्यवाद।